दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel veterinary medicine review में। दोस्तों आज हम लोग sharkoferrol vet के बारे में सारी जानकारी लेने वाले हैं कि इसे कब आप अपने जानवरों को खिलाते हैं, कितना खिलाते हैं, कैसे खिलाते हैं, सारी की सारी जानकारी इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। लेकिन वीडियो स्टार्ट किया जाए उससे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन नोटिफिकेशन बटन को दबा के ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। अब बात करें sharkoferrol vet की, तो इसको alembic फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाया जाता है। और जो sharkoferrol है ये साढ़े चार सौ ग्राम के पैक में आता है, एक किलो के पैक में आता है और ढाई किलो के पैक में आता है। और जो पेट्स होते हैं उनके लिए अलग एक आता है sharkoferrol पेट के नाम से आपको मार्केट में मिल जाता है। sharkoferrol जो है वो एनिमल्स का फीड सप्लीमेंट है। इसमें माल्ट बेस में विटामिन, आयरन, कॉपर और कैल्शियम मिले हुए हैं। तो क्या-क्या इसमें मिला हुआ है, उसकी एक्चुअल क्वांटिटी क्या-क्या है, तो इसके पर 21 ग्राम में 21 ग्राम में क्या-क्या पड़ा हुआ है, तो है माल्ट एक्सट्रैक्ट 4.52 ग्राम और कैल्शियम ग्लूकोनेट है 360 M G, ferric ammonium citrate 300 M G जो आयरन के चौंसठ दशमलव पाँच एम जी के बराबर है। फिर है कॉपर सल्फेट 100 एम जी, कोबाल्ट क्लोराइड है डेढ़ एम जी और कोलेकैल्सीफेरॉल है विटामिन डी थ्री ती छत्तीस सौ इंटरनेशनल यूनिट है, नियासिनामाइड है पैंतालीस एम जी, बायोटीन है पचहत्तर माइक्रोग्राम और फॉलिक एसिड है डेढ़ एम जी और साइनोकोबालामाइन है पंद्रह माइक्रोग्राम। तो ये कंपोजिशन है पर 21 ग्राम में, पर 21 ग्राम sharkoferrol में ये चीज़ें मिली हुई हैं। अब बात करें sharkoferrol vet के उपयोग की कि कहाँ पे इसका उपयोग होता है, तो इसको सबसे पहले हम लोग एनीमिया यानी रक्ताल्पता, खून की कमी, रेड ब्लड सेल्स की कमी हो जाती है जब आपके जानवर के शरीर में, तो उसमें आप अपने जानवर को इसे पिला दे सकते हो। और जिस जानवर के शरीर में खून की कमी हो जाती है उसमें आप क्या-क्या लक्षण देखते हो, तो देखिए पहला है वो सुस्त रहेगा, चलेगा तो लड़खड़ा के चलेगा, खाना पीना कम कर देगा या फिर खाना पीना छोड़ देगा, और जानवर हरदम थका थका महसूस आप वो दिखाई देगा आपको। शरीर में उसकी कपकपी होगी, होगी या फिर बैठ जाएगा एकदम से, उठ नहीं पाएगा। जो रक्त की कमी है इसके ये लक्षण हैं। अगर बात की जाए रक्त की कमी होती क्यों है, तो सबसे जो मेन है वो है बाह्य परजीवियों का संक्रमण। जैसे जो टिक्स हो गए, माइट्स हो गए, और जितने भी बाह्य परजीवी होते हैं वो जानवर के शरीर का खून ही चूसते हैं और उसी से वो ज़िंदा रहते हैं। तो सबसे पहला जो कारण है खून की कमी होने का वो बाह्य परजीवियों का संक्रमण है। और दूसरे कारण की बात किया, किया जाए तो जो हेमोप्रोटोजोअल डिजीज़ होती हैं, जैसे रेड वाटर, बबेसियोसिस, सर्रा, थलेरियोसिस, इन सब बीमारियों में भी आपके जानवर के शरीर में खून की कमी हो जाती है।
अगर ये बीमारियाँ आपके जानवर के शरीर में हैं तो आप जैसे उसका ट्रीटमेंट एंटी प्रोटोजोअल जो मेडिसिन हैं उसको देने के साथ साथ आप इस दवा को भी खिला दे रहे हैं sharkoferrol की। मतलब जब कोई भी हेमोप्रोटोजोअल डिजीज़ है उसको अगर आपके जानवर के शरीर में है तो आपको इस दवा को साथ में सपोर्टिव ट्रीटमेंट के रूप में देना है। और तीसरा कारण खून की कमी हो सकती है, कहीं कट जाए और जैसे जानवर को तो उससे ब्लड ज़्यादा अगर निकल जाएगा तो भी खून की कमी हो जाती है। तो खून की कमी में आप अपने जानवर को इसे दे सकते हैं। अगर आपके जानवर को पाइका है तो भी आप अपने जानवर को दे सकते हैं। पाइका में क्या है, आपका जानवर अखाद्य वस्तुएँ खाने लगता है, मतलब सड़ा गला जो भी कुछ पाएगा वही खाने लगेगा। तो पाइका में भी आप इसे दोगे तो बहुत ही शानदार रिजल्ट देता है ये। इसमें विटामिन भी प्रचुर मात्रा में है, तो जो विटामिन की डिफिशियंसी में भी अपने जानवर को दे सकते हैं, यानी जो जानवर बार बार बीमार हो रहा है या फिर बीमार होने पर वो जल्दी रिकवर नहीं कर रहा है तो उसके लिए भी आप अपने जानवर को इसे देंगे तो बहुत ही शानदार नंबर वन का रिजल्ट मिलेगा। इसे बच्चा देने के पहले अपने जानवर को दे सकते हैं, उसके शरीर में प्रॉपर जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसकी कमी को पूरा करने के लिए, एवं जो पेट में बच्चा उसके पल रहा है, जानवर के पेट में बच्चा पल रहा है, उसके संपूर्ण विकास के लिए आप इसे अपने जानवर को दे सकते हैं। इसे बच्चा देने के बाद में कीटोसिस और मिल्क फीवर और नेगेटिव एनर्जी बैलेंस, इन सभी चीज़ों को कम करने के लिए दिया जा सकता है। और बच्चा देने के पहले भी अगर ये प्रॉब्लम आ रही है तो भी आप अपने जानवर को ये खिला सकते हैं। बच्चा देने के बाद अगर जानवर का दूध जो है वो कम हो गया है, दुधारू जानवर की दुग्ध उत्पादन का उत्पादन को बढ़ाने के लिए आप अपने जानवर को देना चाहते हैं तो sharkoferrol के साथ में एसकाल गोल्ड, इसी का इसी कंपनी का एक कैल्शियम आता है एसकाल गोल्ड, इन दोनों को sharkoferrol vet को और एसकाल गोल्ड को, दोनों को मिला के आप खिलाइए, हंड्रेड परसेंट आपके जानवर का दूध जो है वो बढ़ जाएगा। sharkoferrol जो है ये जानवर के शरीर में चमक भी लाता है, क्योंकि इसमें बायोटिन विटामिन एच पड़ा हुआ है जो जानवर के शरीर के बाहरी आवरण को भी मेंटेन कर देता है। किसी जानवर को आप इसे खिला सकते हो, किसी भी जानवर को आप खिला सकते हो, उसके शरीर के जल्दी विकास के लिए। शरीर उसका अगर विकास नहीं कर रहा है तो जल्दी से वेट गेन करने के लिए, जल्दी से उसको तैयार करने के लिए आप इसे दे सकते हो। अगर पेट्स हैं, पेट्स के लिए sharkoferrol पेट के नाम से आता है, सौ एक सौ दस रुपये के बीच में आपको मिल जाएगा मार्केट में। और जो मैंने ऊपर बताया है जितने काम, वही सारे काम आप अपने जानवर को, मतलब जो पेट्स है उनके लिए भी ये, ये वही काम करेगा। तो और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, एनिमल्स के लिए फीड सप्लीमेंट है और ये one of the best product है। आप इसे सभी जानवरों को खिला सकते हैं, उनकी कमज़ोरी को दूर करने के लिए, खून की कमी को दूर करने के लिए, उत्पादन को उच्च करने के लिए। अब अगर बात करें डोज रेट की कि इसे कितना खिलाया जाता है, तो जो गाय, भैंस, घोड़ा, ऊँट हैं, बड़े जानवर जो हैं, उनको 30 ग्राम से 50 ग्राम देना होता है, या फिर आप 10 ग्राम प्रति क्विंटल यानी 100 किलो पर 10 ग्राम के हिसाब से खिलाया जाता है इसको। जानवर अगर 100 किलो का है तो 10 ग्राम दिया जाएगा और उसी रेशियो में आप बढ़ा लोगे तो मतलब 50 ग्राम 5 कुंतल के जानवर को खिलाया जाएगा। तो गाय, भैंस, घोड़ा, ऊँट जो हैं उनको 10 ग्राम प्रति 100 केजी वेट के हिसाब से दिया जाता है। बछड़े, बछिया, बकरी और भेड़, इनको 10 से 15 ग्राम देना होता है। बछड़े, बछिया, बकरी और भेड़ को 10 से 15 ग्राम एक बार देना होता है दिन में। सुअर जो है, सुअर को 25 से 30 ग्राम, जो बड़े सुअर हैं उनको 25 से 30 ग्राम देना होता है और जो छोटे सुअर हैं उनको 5 से 10 ग्राम देना होता है। और अगर इसके दाम की बात की जाए तो जो साढ़े चार सौ ग्राम वाला है तो अभी इसका दाम एक सौ सड़सठ एम आर पी है, मतलब एक सौ साठ रुपये के रुपये रुपये में आपको मिल जाएगा। एक किलो वाला तीन सौ चालीस, तीन सौ तीस के आसपास मिल जाएगा आपको और ढाई किलो वाला जो है वो सात, साढ़े सात सौ के आसपास मिल जाता है मार्केट में। तो यही था sharkoferrol vet के बारे में आपको सारी जानकारी मैंने दे दी है। कैसी लगी ये वीडियो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर नए हों तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। और आप लोगों ने जो सपोर्ट किया है उसके लिए भी आप सभी को thank you so much for your love and support, thank you so much.
दोस्तों, आप लोगों में से जिन भी लोगों ने अभी तक इस टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं आपके नॉलेज की बहुत सारी चीज़ें शेयर करता रहता हूँ। जैसे कुछ पीडीएफ हो गए, कुछ पिक्चर्स हो गए, दवाइयों की जानकारी आपको यहाँ पे मिलती रहती है। तो अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आप टेलीग्राम पे जाएंगे तो वहाँ पे आप इस जो चैनल का नाम है उसी नाम से है, Veterinary Medicine Review करके अगर आप सर्च करेंगे तो आपको ये चैनल मिल जाएगा। यही देख लीजिए, यही चैनल है।